Hello students, welcome to my channel. I am Suraj Chandravanshi. मैं आप सबका इस चैनल में स्वागत करता हूं। यहां पर मैं आप सबको कंप्यूटर की बेसिक नॉलेज देने वाला हूं। आज आप सबको माइक्रोसॉफ्ट Paint में teddy bear बनाने सिखाने वाला हूं। हाँ, वही teddy bear जो teddy bear बच्चे लोग पसंद करते हैं, स्पेशली फॉर गर्ल्स भी पसंद करती है अच्छे तरीके से। MS Paint में ये हमारा छठा वीडियो है। इससे पहले के वीडियो कोई अगर नहीं देख पाए हैं तो सारे वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिया जाएगा, वहाँ से आप देख सकते हैं। तो MS Paint में teddy bear बनाने के लिए ये वीडियो लास्ट तक देखें और अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को like करें, कमेंट करें, शेयर करें और चैनल को subscribe करें। Let's start. MS Paint को ओपन कर लिए हैं। अब यहाँ पर हमें teddy bear बनाने के लिए सबसे पहले सर्कल लेना है। सर्कल लेने के बाद हमें कुछ सेटिंग करना है। क्या सेटिंग करने हैं? पहले फिल में जाएंगे। फिल में जाने के बाद हमको सॉलिड कलर लेना है और उसके बाद हम हमें पहले साइज चेक करना है कि हम कौन से साइज से हमको teddy bear बनाना है ताकि अच्छा लगे। ठीक है, तो हम इस कलर को कर लेते हैं रेड। कलर वन को रेड किए हैं, कलर टू को वाइट रखे हैं। जैसे कि आपको पता होगा कि सॉलिड कलर जब करने के बाद फिल में जब सॉलिड कलर किए हैं तो कलर टू का जो कलर है वो अंदर उसका कलर होगा, सर्कल के अंदर का कलर होगा। अगर हम सर्कल लिए हैं, सर्कल के अंदर में जो कलर आ रहा है वो वाइट आ रहा है, और कलर टू में कोई दूसरा अगर कलर कर देते तो दूसरा कलर आएगा। चलिए ये हम पहले वीडियो में बता चुके हैं। चलिए thank you. अब ये सर्कल हम बना चुके हैं। यहाँ पर सर्कल कुछ ऐसा बना है। अब इस सर्कल में हमें फिर से सर्कल लेना है और सेम साइज में हमें फिर से सर्कल बनाना है। इस जगह पर, इस पोजीशन पे हमको फिर से सर्कल बनाना ताकि देखिए ऐसा इस टाइप का लगेगा। यहाँ पर बनाने के बाद फिर से सर्कल लेना है और इस बार साइज को थोड़ा सा पतला करना है। फिर से एक सर्कल यहाँ पर बनाना है कुछ इस टाइप से। ऐसे हम इसको मूव भी कर सकते हैं, सेट भी कर सकते हैं। बन गया। अब यहाँ पर क्या करना है, फिर से सर्कल लेना है और साइज को मोटा करना है। कलर वन को वाइट कर लेना है। सॉरी, कलर वन को वाइट अभी नहीं करते हैं, कुछ देर के बाद दिखाते हैं कलर वन को वाइट क्यों करेंगे। जैसे कि अब यहाँ से हम सर्कल बनाते हैं, ऐसे ऐसे बना रहे हैं। तो ये जो कलर वन का कलर है, जो आउटलाइन कलर जो ये अभी बन रहा है सर्कल, अगर हम इसको वाइट कर देते हैं तो वाइट करने से क्या होगा कि ये जो सर्कल दिख रहा है इसको थोड़ा सा कट हो गया यहाँ से, यहाँ से क्या होगा, थोड़ा सा कटिंग हो गया, थोड़ा सा अच्छा से कट हो गया वो, ठीक है। और सर्कल पूरा का पूरा खाली हो चुका है। अब क्या करना है, अब ये कर्व लाइन लेना है। कर्व लाइन लेने के बाद साइज को मोटा रखना है और यहाँ से कुछ दूरी पर जाके इस पोजीशन पर आके यहाँ से कर्व लाइन बनाना है रेड कलर से।
और इसको कर्व थोड़ा सा आराम से करेंगे, जैसे कि थोड़ा सा ऐसे कर रही हैं, थोड़ा दूरी पर आके, और थोड़ा सा इसको इधर से ऐसे मोड़ दिए, ठीक है। सॉफ्ट मोड़ चुका है। अब क्या करना है, फिर से कर्व लाइन लेना है, ठीक है। सेम साइज, साइज वही रहेगा, कलर भी रेड रहेगा। यहाँ से थोड़ा सा दूरी पर आके यहाँ पर ऐसे, यहाँ से, और थोड़ा सा ऐसे तिरछा बनाना है। बनाना तिरछा है, लेकिन इसको जब कर्व करेंगे तो कर्व थोड़ा दूरी में करना है, ऐसे थोड़ा सा इधर जाएगा और थोड़ा सा इस पोजीशन से आके थोड़ा सा ऐसे मुड़ेगा। ये कर्व मुड़ चुका है। अब मुड़ने के बाद अब फिर से सर्कल लेना है। साइज़ को इस बार थोड़ा पतला कर लेंगे और इस बार कलर को ब्लैक कर लेंगे। ब्लैक करने के बाद एक सर्कल यहाँ हम ऐसे बनाएंगे। इस सर्कल को ऐसे मूव कर सकते हैं। इसके ऊपर एक और सर्कल बनाते हैं। कलर को रेड कर लेते हैं। फिर से एक सर्कल यहाँ बना देते हैं और यहाँ छोटा छोटा सर्कल बनाएंगे, छोटा छोटा सर्कल, तीन सर्कल बनाएंगे छोटा छोटा। और जब तीन सर्कल बन जाए तो एक बड़ा सर्कल बनाएंगे। चलिए, ये होने के बाद अब क्या करना है हमको, ऐसे करके सेलेक्ट करना है। यहाँ से सेलेक्ट टूल में जाएंगे, इसको बीचों बीच सेलेक्ट करना है, एकदम सेंटर पोजीशन से। सेलेक्ट कर चुके हैं। सेलेक्ट करने के बाद, सॉरी, सेलेक्ट करने से पहले एक चीज़ छूट गया है, यहाँ पर ब्लैक करना है, ठीक है। ब्लैक करने के बाद फिर से सर्कल लेंगे और वाइट कलर कर लेंगे, और वाइट कलर से थोड़ा सा वाइट कलर। अब फिर जाएंगे सेलेक्ट में, सेलेक्ट करते हैं। सेलेक्ट करने के बाद कॉपी करेंगे, उसके बाद पेस्ट करेंगे। पेस्ट करने के बाद रोटेट में जाएंगे और यहाँ से फ्लिप हॉरिजॉन्टल में क्लिक करेंगे। ये मुड़ चुका है। उसके बाद यहाँ पर लाके इसको सेट कर देना है। सेट करने के बाद अब यहाँ पर क्या करना है, थोड़ा सा स्पेस बचा हुआ है, यहाँ पर कर्व लाइन लेंगे और कर्व लाइन से थोड़ा सा इसको मिला देना है रेड कलर से। मिलाने के बाद फिर से कर्व लाइन लेना है और लेने के बाद थोड़ा सा तिरछा कर देना है। अब जो बाहर निकल चुका है उसको इरेज कर देंगे। उसके बाद फिर से एक सर्कल लेंगे, कलर ब्लैक, साइज पतला ही रहेगा। एक सर्कल यहाँ ऐसे बनाना है।
इसके ऊपर ब्लैक कलर कर देंगे। फिर से कर्व लाइन लेंगे। कर्व लाइन लेने के बाद यहाँ से एक तिरछा लाइन बनाएंगे थोड़ा सा ऐसे, और इसको ऐसे करके मोड़ देंगे, कर्व कर दिए। फिर यहाँ से भी एक तिरछा लाइन बनाएंगे और इसको भी ऐसे करके कर्व कर देंगे। Now teddy bear is ready. Thank you. जय हिंद, जय भारत। अब इसको सेव कर लेते हैं।